नमस्कार, Prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों से। देश की आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर उत्तर प्रदेश में भी लगातार आयोजन हो रहे हैं। इसी के अंतर्गत लखनऊ में मंगलवार से खादी महोत्सव 2021 का आयोजन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath इस महोत्सव का उद्घाटन करेंगे। लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान गोमती नगर में दिन में करीब 11 बजे मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के खादी से जुड़े प्रतिष्ठान की प्रदर्शनी का अवलोकन करने के साथ ही खादी महोत्सव का उद्घाटन भी करेंगे। इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में लगने वाले इस खादी महोत्सव का आयोजन 18 दिन तक होगा। इस दौरान यहां पर उत्तर प्रदेश के पारंपरिक सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाएगा। वहीं सीएम योगी आज कुशीनगर और बस्ती के दौरे पर भी रहेंगे। संचारी रोग पखवाड़े का शुभारंभ करेंगे सीएम योगी। वहीं कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जाकर पीएम के कार्यक्रम का स्थलीय निरीक्षण भी करेंगे। तो आज कई कार्यक्रम हैं जिसको लेकर आज सीएम योगी अपने दौरे पर भी रहेंगे और साथ ही इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में जाकर खादी महोत्सव का उद्घाटन भी करेंगे सीएम योगी। साथ ही पीएम मोदी के स्थलीय कार्यक्रम जहां दौरा है पीएम मोदी का, उसका निरीक्षण करने भी जाएंगे। पीएम के कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण करेंगे। देश की आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर उत्तर प्रदेश में भी लगातार आयोजन हो रहे हैं और इसी के अंतर्गत लखनऊ में मंगलवार से खादी महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। वहीं मुख्यमंत्री आदित्यनाथ इस महोत्सव का उद्घाटन खुद करेंगे और आपको बता दें कि लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान गोमती नगर में करीब 11 बजे मुख्यमंत्री Yogi Adityanath प्रदेश के खादी से जुड़े प्रतिष्ठानों की प्रदर्शनी का अवलोकन करके साथ ही खादी महोत्सव का उद्घाटन करेंगे। तो इस दौरान उत्तर प्रदेश के पारंपरिक सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन भी किया जा रहा है ताकि संस्कृति को आगे बढ़ाया जा सके, लोगों के बीच, युवाओं के बीच इसकी पहुंच बढ़ाई जा सके। सीएम योगी आज कुशीनगर और बस्ती के दौरे पर भी रहेंगे। संचारी रोग पखवाड़े का शुभारंभ भी करेंगे। तो कई कार्यक्रम है आज सीएम Yogi Adityanath के। वहीं कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जाकर पीएम के कार्यक्रम का स्थलीय निरीक्षण करेंगे। आपको बता दें कि पीएम का कार्यक्रम है कुशीनगर में, कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ही वो पहुंचेंगे, जिसके बाद वो बाकी अन्य कार्यक्रमों में शामिल होंगे, जिसका जायजा लेने आज खुद सीएम Yogi Adityanath जाएंगे।
तो खादी महोत्सव है आज से, उसका शुभारंभ सीएम Yogi Adityanath करेंगे ताकि खादी का महत्व युवाओं के बीच, लोगों के बीच बढ़ाया जा सके। सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा ताकि सांस्कृतिक कार्यक्रमों से लोग जुड़ सके। तो देश की आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, तो इस अवसर पर खास बात यह भी है कि देश अपनी संस्कृति से जुड़े युवा संस्कृति को पहचाने, खादी हमारी पहचान है, इसको आगे बढ़ाने के लिए, अपनी परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए, सांस्कृतिक कार्यक्रमों को आगे बढ़ाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ये कदम उठा रही है। तो देश की आजादी का अमृत महोत्सव के अवसर पर उत्तर प्रदेश में भी लगातार आयोजन हो रहे हैं और इसी के अंतर्गत लखनऊ में मंगलवार से खादी महोत्सव 2021 का आयोजन किया जा रहा है। तो 2021 का आयोजन आज से यानी कि मंगलवार से होगा और इसका शुभारंभ 11 बजे मुख्यमंत्री Yogi Adityanath करेंगे। इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में ये कार्यक्रम होगा जहां पे सांस्कृतिक कार्यक्रमों को का भी आयोजन किया गया है। इसके बाद सीएम योगी दौरे पर जाएंगे। आपको बता दें कि सीएम Yogi Adityanath खादी से जुड़े प्रतिष्ठान की प्रदर्शनी का अवलोकन करने के साथ ही खादी महोत्सव का उद्घाटन करेंगे। इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में लगने वाले इस खादी महोत्सव का आयोजन 18 दिन तक चलेगा, यानी कि एक दिन के लिए नहीं, जितनी भी खादी महोत्सव है और सांस्कृतिक कार्यक्रम है तो 18 दिन तक इसका आयोजन किया जा रहा है। और इस दौरान यहाँ पर उत्तर प्रदेश के पारंपरिक सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन भी किया जाएगा, यानी जनता 18 दिन तक इन कार्यक्रमों का लुत्फ उठा सकती है। सीएम योगी आज कुशीनगर और बस्ती के दौरे पर भी रहेंगी। तो ये दो अहम दौरे हैं क्योंकि सीएम Yogi Adityanath रोज कहीं ना कहीं किसी न किसी जिले के दौरे पर हैं, वहां की तमाम कार्यक्रमों का जायजा लेते हैं और चीजों का निरीक्षण करते हैं। सीएम Yogi Adityanath संचारी रोग पखवाड़े का शुभारंभ भी करेंगे और कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जाकर पीएम के कार्यक्रम का स्थलीय निरीक्षण करेंगे। तो ये आज के मुख्य कार्यक्रम है सीएम Yogi Adityanath के और उसके बाद लखनऊ वापस आ जाएंगे सीएम Yogi Adityanath. तीन जगह जाएंगे, कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जाएंगे, पीएम के कार्यक्रम का स्थलीय निरीक्षण करेंगे और साथ ही बस्ती भी जाएंगे। तो कुशीनगर और बस्ती जाने का कार्यक्रम आज तय है। सीएम Yogi Adityanath का संचारी रोग पखवाड़े का शुभारंभ करेंगे। साथ ही इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में सबसे पहले जो खाद्य महोत्सव लिखा लगा है, खादी महोत्सव, उसमें शामिल होंगे। तो खादी महोत्सव में जुड़ेंगे, उद्घाटन करेंगे, जनता को लाभ भी बताएंगे, अपनी परंपरा को किस तरह से आगे बढ़ाना चाहिए, इसका क्या महत्व है, इस पे भी जनता को संबोधित कर सकते हैं सीएम Yogi Adityanath. तो आज कई कार्यक्रम लगे हुए हैं सीएम Yogi Adityanath के। तो लगातार जनता के बीच बने रहते सीएम Yogi Adityanath, हर जिलों का दौरा करते हैं और मैराथन दौरे और बैठकें भी कर रहे हैं क्योंकि चुनावी माहौल भी है और जनता के बीच बने रहते हैं सीएम योगी। और आज भी कई कार्यक्रम उनके तय हैं। तो खादी महोत्सव का उद्घाटन करने के साथ ही वो जनता के बीच उपस्थित रहेंगे और जनता को संबोधित करेंगे। इसके बाद अपने कुशीनगर और बस्ती के दौरे पर रहेंगे।
तो खादी महोत्सव का उद्घाटन करते हुए नजर आएंगे सीएम Yogi Adityanath. कई कार्यक्रम हैं आज सीएम Yogi Adityanath के। आपको बता दें कुशीनगर और बस्ती के दौरे पर रहेंगे। चुनावी माहौल है और चुनावी माहौल को देखते हुए लगातार सीएम योगी दौरे पर हैं, अधिकारियों के साथ बैठकें भी कर रहे हैं। यूपी की जनता के बीच बने हुए हैं ताकि उनकी दिक्कतों को सुना जा सके और साथ ही उनका निस्तारण भी किया जा सके। खादी महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है क्योंकि देश में अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है और इसकी अच्छी खासी झलक उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिल रही है। उत्तर प्रदेश खास तौर से आजादी के अमृत महोत्सव को मना रहा है क्योंकि खादी महोत्सव मनाया जा रहा है और देश में अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, तो दोनों में एक जुड़ाव भी है। तो दोनों में लिंक ये है कि देश की परंपरा और जब देश का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है तो उस वक्त खादी का काफी महत्व रहा था। आपको बता दें कि जब आजादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी तो उस वक्त खादी का भी एक महत्व रहा था। गांधी जी ने खादी को आगे बढ़ाया था, लोगों के बीच महत्व इसका बताया था और खुद अपने चरखे से सूत काटते थे और खादी के वस्त्र बनाते थे। तो उस वक्त भी खादी काफी चर्चा में रहा था और आपको बता दें कि उस वक्त से लेकर इस वक्त तक खादी का काफी महत्व रहा है और आज खादी महोत्सव मनाया जा रहा है और इस खबर पे हमारे साथ संवाददाता गौरव जुड़ चुके हैं। तो गौरव, जिस तरह से आज सीएम योगी के कई कार्यक्रम तय हैं, तो आपके पास क्या कुछ अपडेट है?
देखिए, मैं आपको बता दूं कि अमृत महोत्सव चल ही रहा है। आज़ादी के पचहत्तर वर्ष पूर्ण होने की स्थिति में देश भर में अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। उसके तहत कई तरह के कार्यक्रम देश भर में आयोजित किए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में से पीछे नहीं है। उत्तर प्रदेश में लगातार इस तरह के कार्यक्रम किए जा रहे हैं अमृत महोत्सव को बनाने के लिए। अगर बात करें खादी की, तो खादी का शुरू से ही हमारे स्वतंत्रता संग्राम अभियान से लेके अब तक खादी की बहुत बड़ी भूमिका रही है।
बिल्कुल।
हमेशा से खादी का बहुत बड़ा महत्व रहा है। महात्मा गांधी जो हमारे राष्ट्रपिता हैं, वो भी हमेशा खादी को महत्व देते चले आए थे और समय समय पर खादी के संबंधित कई तरह के कार्यक्रम भी होते रहते हैं और उसके प्रचार प्रसार के लिए भी सरकार लगातार काम करती रहती है। इसी कड़ी में खादी महोत्सव का आयोजन किया गया है, जिसका उद्घाटन मुख्यमंत्री Yogi Adityanath करेंगे। यह लगभग लगभग पंद्रह दिन चलेगा, जो कि राजधानी के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में आयोजित किया जाएगा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव जुड़े थे। तो खादी का काफी महत्व रहा है आजादी के समय से, और जब देश आजादी महोत्सव मना रहा है तो खादी महोत्सव क्यों ना मनाया जाए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए सीएम Yogi Adityanath आज इसका उद्घाटन करेंगे और ये एक दिन दो दिन नहीं, काफी दिन तक चलेगा। कम से कम अट्ठारह दिन तक इसका आयोजन किया जाएगा, जिसमें सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जा रहा है।
वहीं अब अगली खबर शाहजहांपुर से है, जहां कचहरी परिसर में वकील भूपेंद्र प्रताप सिंह की हत्या का पांच घंटे में ही पुलिस ने खुलासा कर दिया। पुलिस ने हत्या के आरोप में अधिवक्ता सुरेश गुप्ता को गिरफ्तार किया है। मामले के पीछे किराएदारी का विवाद बताया जा रहा है। पुलिस के अनुसार सिंजई में अधिवक्ता सुरेश गुप्ता के घर पर भूपेंद्र सिंह रहते थे। किराएदारी को लेकर भूपेंद्र का सुरेश गुप्ता से विवाद हो गया था। तब से अब तक दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ कई मुकदमे दर्ज कराए हैं। पुलिस के अनुसार सुरेश गुप्ता ने जुर्म स्वीकार कर लिया है। वहीं दूसरी ओर कचहरी में सुरक्षा में लगे एक एसआई और तीन सिपाहियों को निलंबित भी कर दिया है।
जो परिवाद के रूप में दाखिल होता था कोर्ट में ही और उसकी विवेचना करा लेते थे। इस तरह से ही जब चल रहा था तो आज ये भी तथ्य प्रकाश में आया कि सुरेश गुप्ता भी इसमें एक प्राइम सस्पेक्ट हो सकते हैं। सुरेश गुप्ता के की तलाश की गई तो वो कचहरी परिसर में ही वो मिल गए और उनके शर्ट पे एक ब्लड स्टेन मिला और कुछ ब्लैकनिंग भी मिली। उनसे जब पूछताछ हुई तो उन्होंने इस घटना की स्वीकारोक्ति की है और इसी कारण से उन्होंने बताया कि हमने ये गोली चलाई इनके ऊपर कि ये बहुत लंबे समय से मुकदमेबाजी चल रही थी और इससे दिमागी रूप से बहुत वेक्स्ड हो गए थे। आ, सुरेश गुप्ता को हिरासत में ले लिया गया है और इनके कबूलनामे के आधार पे इनका चालान भी किया जाएगा और साथ में जो वेपन है वो तो वहाँ मौके पे ही मिल गया जिससे उन्होंने गोली चलाई और तमाम और जो साइंटिफिक साइंटिफिक एविडेंसेस हैं, जो सीसीटीवी की फुटेजेस हैं, उनको नियमानुसार।
सिद्धार्थनगरमें बच्चों और महिलाओं की सेहत सुधारने के लिए बाल विकास सेवा और पुष्टाहार विभाग पुष्टाहार पहुंचा रही है। इसको इधर उधर भेजने में वाहन भी प्रयोग में आते हैं। ऐसे में बासी से इटवा ला रही पौष्टिक आहार वाहन जर्जर मार्ग होने की वजह से इटवा केंद्र के पास ही पानी में पलट गई, जहां पर उसमें लदा पौष्टिक आहार पूरी तरह से बर्बाद हो गया। वहीं इस बारे में जिम्मेदार अधिकारियों से बात करने की कोशिश की गई तो वो कुछ भी बोलने से बचते हुए साफ नजर आए। लखीमपुर खीरी में आज सुबह से ही तेज बारिश हो रही है। तेज बारिश से किसानों की धान की फसल और किसानों की अन्य फसलों को काफी नुकसान पहुंचा है। किसानों की धान की पकी फसल बरसात के पानी में बर्बाद हो रही है, जिससे किसानों को धान की फसल बरसात के पानी से नष्ट हो जाने की कगार पर पहुंच गई है। वहीं इस वजह से किसानों का भारी नुकसान हो रहा है। धान की फसल और अन्य फसलों को नुकसान हो जाने के चलते किसान गहरे सदमे में है। किसानों का साफ तौर पर कहना है कि पकी धान की फसल बरसात हो जाने के चलते नष्ट हो जाने की कगार पर पहुंच गई है, जिसमें किसानों की फसल का नुकसान अब सरकार को मुआवजे के रूप में देना होगा। वहीं किसानों का ये भी कहना है कि आलू, तिल, सरसों और अन्य किसानों की फसलें बरसात हो जाने के चलते नष्ट होने की कगार पर पहुंच गई हैं।
तो बरसात का सीधा असर फसलों पर पड़ रहा है। किसान इससे काफी दुखी नजर आ रहे हैं क्योंकि बरसात के कारण पानी भर गया है और पानी भरने से जो तैयार फसल थी और जो आने वाली फसल थी दोनों ही खराब होती नजर आ रही है और वहीं अब किसान मुआवजे की आस लगाए सरकार से बैठे हैं। मुरादाबाद के थाना पाकबड़ा क्षेत्र में मेडिकल छात्र का कमरे में शव लटका मिला। गर्ल्स हॉस्टल के कमरे में शव लटका मिला। बता दें कि मृतक छात्रा तीर्थकर महावीर विश्वविद्यालय से एम एमडीएस की पढ़ाई कर रही थी। वहीं मौके पर पहुँची पुलिस मामले की जाँच में जुटी है। वहीं अगली खबर अब सोनभद्र से है, जहाँ के डाला चौकी क्षेत्र के अंतर्गत एक लड़की दरिंदों का शिकार हो गई। लड़की घर से शौच के लिए घर से कुछ दूरी पर गई थी। शौच के बाद जब वो घर लौट रही थी, उसी समय पड़ोस का लड़का और दो अन्य लड़के बाइक से जबरदस्ती उठाकर अन्यंत्र जगह ले गए और बारी बारी से उस युवती के साथ हैवानियत की। किसी तरह उन सबके चुंगल से निकलकर जब घर आई तो उसने अपनी आपबीती अपने घर वालों को सुनाई। वहीं पीड़िता के परिवार वाले राज्य मंत्री संजीव कुमार गौड़ से मिलकर न्याय की गुहार लगाने लगे। पुलिस अधीक्षक उमरेंद्र प्रसाद सिंह ने बताया कि घटना की जानकारी मिलते ही लड़कों को कस्टडी में लेकर पोस्टर चल रही, पूछताछ चल रही है और इसके बाद जो भी उचित कार्रवाई होगी उसे किया जाएगा।
ये डाला क्षेत्र का प्रकरण है। इसमें सूचना प्राप्त होते ही इसमें एफआईआर दर्ज कर ली गई है। जो पीड़िता है उसको चिकित्सीय परीक्षण के लिए भेजा गया है। इसमें जो आरोपी हैं उनको हिरासत में लेकर के उनसे पूछताछ हो रही है और शीघ्र ही घटना का सही सही इसमें कार्रवाई करते हुए दोषियों के विरुद्ध सख्त से सख्त।
सीतापुर में धार्मिक नगरी मिश्रित के आवासीय एरिया में खुलेआम कबाड़ की दुकानें संचालित हो रही हैं। इन दुकानदारों के पास कबाड़ का लाइसेंस भी नहीं है और न ही गाड़ियों को काटने की अनुमति। फिर भी प्रशासन की मिलीभगत से हरदोई सीतापुर रोड पर महंत पुलिया के पास कबाड़ की दो गोदा मिंचलाई जा रही है। ये सभी प्रशासन के संरक्षण में चोरी की गाड़ियाँ और बिना आरटीओ ऑफिसर का टैक्स जमा किए हुए गाड़ियाँ खरीद कर उनको काट कर कबाड़ में तब्दील कर देते हैं। इनमें चोरी की मोटरसाइकिल, पेट्रोल और डीजल कारें रहती हैं। फैक्ट्री की पाइपें और अन्य बड़ी गाड़ियाँ काटकर इनके पुर्जे शहरों में ऊँचे दामों पर बेचकर ये भी कबाड़ मालामाल हो रहे हैं। और यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि ये कबाड़ी नगर के आवासीय एरिया में रात के समय में गैस सिलेंडर से गाड़ियों को काटते हैं, जिससे कभी भी कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है।
संभल में दबंगों को ना तो पुलिस का खौफ है और ना ही कार्रवाई का डर। बेखौफ दबंगों के बीच मामूली बात के चलते जमकर लाठी डंडे चले। वहीं गाली गलौज के साथ मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। लाठी डंडे चलने की लाइव वीडियो हयातनगर थाना क्षेत्र के ग्राम खरसफा की बताई जा रही है, जहाँ तस्वीरों में साफ दिखाई दे रहा है कि दबंग पहले एक दूसरे को जमकर गालियाँ दे रहे हैं और उसके बाद एक दूसरे पर लाठी बरसा रहे हैं। कुछ के हाथ में धारदार हथियार है तो तस्वीरों में दिख रहा है। और वहीं इसको लेकर पुलिस क्षेत्राधिकारी अरुण कुमार सिंह का बयान भी सामने आया है, जिसमें उन्होंने बताया कि दो पक्षों के बीच हुई मारपीट के मामले में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पूरे मामले की जांच पड़ताल की जा रही है। मामला विवादित जमीन को लेकर बताया जा रहा है।
दिनांक 16 दस 2021 को थाना हयातनगर क्षेत्र अंतर्गत स्थित गाँव खरसफा में दो पक्षों में आपसी गाली गलौज में मारपीट हुई है, जिसके संबंध में एक वीडियो भी वायरल हुआ है। घटना के संबंध में वादी की तहरीर पर अभियोग दर्ज कर लिया गया है तथा जाँच की जा रही है। घटना का कारण दोनों पक्षों के मध्य कोई विवादित पट्टी की जमीन को लेकर होना बताया गया है। विस्तृत रूप से जाँच करते हुए आवश्यक वैधानिक कार्रवाई।
जनपद संभल की आदर्श नगर पंचायत गमा में रामलीला कमेटी के पदाधिकारियों और कलाकारों द्वारा अश्लील डांस का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में रामलीला कमेटी के पदाधिकारी और कलाकार अश्लील नृत्य करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तस्वीरों में देख सकते हैं आप किस तरह से रामलीला के दौरान अश्लील नृत्य करा जा रहा है। संभल से ये खबर सामने आई, जहां रामलीला कमेटी के पदाधिकारियों ने भी जमकर डांस किया है। तो तस्वीरें देख सकते हैं आप साफ तौर से रामलीला के नाम पर किस तरह से अश्लील डांस किया जा रहा है। रामलीला का आयोजन किया गया जिसमें अश्लील डांस करते हुए सभी नजर आ रहे हैं। मैनपुरी के थाना क्षेत्र कुरावली में वायरल बुखार का असर देखने को मिल रहा है। ग्रामीण भी वायरल बुखार और अन्य बुखार की चपेट में आ रहे हैं, जिसके चलते कुरावली पर दिन प्रतिदिन मरीजों की संख्या बढ़ रही है। तो वहीं मरीज की बढ़ती संख्या को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग भी कमजोर पड़ता नजर आ रहा है। अस्पताल में हालात इतने खराब हो चुके हैं कि मरीजों को भर्ती करने के लिए जगह नहीं बची है। वहीं मजबूरन अस्पताल के जमीन पर लेटकर ही उपचार ले रहे हैं लोग। उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Prime tv.